नमस्कार। Pradeshik समाचार दर्शन के इस अंक में आप सभी का स्वागत है। इस कार्यक्रम के जरिए हम आपको पिछले एक सप्ताह में प्रदेश भर में हुए आयोजनों की जानकारी देते हैं। आइए इस अंक की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले बात नीमच जिले की, जहां महिलाएं आत्मनिर्भर बन रही हैं। विस्तार से बता रहे हैं हमारे संवाददाता।
मेहनत और लगन के बल पर जिले की महिलाएं अपनी तकदीर खुद लिख रही है। चंद पैसों के लिए मोहताज महिलाएं अब आर्थिक रूप से संपन्न हो रही है। आत्मनिर्भर होकर वह घर परिवार चला रही है। सरकारी द्वारा संचालित आजीविका मिशन से जुड़ने के बाद जिले की अनेक ग्रामीण महिलाएं परिवार के लिए पालनहार बन गई है। बीते साढ़े तीन साल में आजीविका मिशन के तहत गठित किए गए दो हजार तिरासी स्वयं सहायता समूह के माध्यम से तेईस हजार तीन सौ चार महिलाएं आत्मनिर्भर बनी है, जिन्हें चार सौ बत्तीस पॉइंट पचहत्तर लाख रुपए शासन से अनुदान भी मिला है। गांव की महिलाएं अचार, पापड़, अगरबत्ती, किराना से लेकर सिलाई तक का काम करके अपने परिवार का जीवन संवार रही है। स्वयं का व्यापार जमाकर वह आत्मनिर्भर हो रही है और आर्थिक रूप से मजबूत हो रही है। ग्राम धनेरा कला में रहने वाली पूजा मारू वर्ष 2020 में स्वयं सहायता समूह से जुड़ी है। उसके पहले पंद्रह हजार रुपये लोन लेकर कपड़े की दुकान खोली और रोजगार शुरू कर दिया। इसी प्रकार जिले के मनासा तहसील के ग्राम बर्डिया में मजदूरी करने वाली पंद्रह महिलाएं अगस्त 2019 में स्वयं सहायता समूह बनाया। इसके बाद उद्यानिकी विभाग के सहयोग से एक नर्सरी संचालन की जिम्मेदारी ली। ग्राम गिरदोड़ा निवासी मालती जाटव मध्याह्न भोजन कार्यक्रम में खाना बनाने का काम करती थी और एक छोटी सी दुकान किराने की भी चलाती थी। इन सभी महिलाओं को स्वयं सहायता समूह के माध्यम से कई प्रकार की सहायताएं मिली है, जिससे इनके परिवार का पालन पोषण होने में सुविधा मिली है। Pradeshik समाचार दर्शन के लिए नीमच से मैं दिनेश प्रजापति।
पन्ना जिले में प्रतिभाओं की कोई कमी नहीं है। संसाधन, प्रोत्साहन और पर्याप्त सहयोग न मिलने के बावजूद आज कई प्रतिभाएं आगे बढ़ रही हैं। पन्ना जिले की एक ऐसी ही बेटी की कहानी बता रहे हैं हमारे संवाददाता।
पन्ना जिले के छोटे से गांव निवारी के किसान की बेटी प्रज्ञा सिंह ने संसाधनों के अभाव के बीच करीब छह साल पहले तलवार को अपने नन्हे हाथों में थामा था। उसका 2016 में टैलेंट सर्च में सिलेक्शन हुआ और फिर मध्य प्रदेश राज्य खेल अकादमी में उसे प्रवेश मिल गया। बाद में उसने अपनी मेहनत के बल पर 11 राष्ट्रीय स्तर पर मेडल अर्जित किए और अंतर्राष्ट्रीय Asian junior cadet fencing championship में सिल्वर मेडल प्राप्त कर देश को गौरवान्वित किया। इसका आयोजन 24 फरवरी से 3 मार्च के बीच उज्बेकिस्तान में हुआ था। यहाँ प्रज्ञा सिंह अपने देश की ओर से खेलते हुए फाइनल तक पहुंचकर सिल्वर मेडल जीता था।
अब प्रज्ञा का सपना तलवारबाजी की सीनियर टीम में पहुंचकर ओलंपिक में स्वर्ण पदक हासिल करना है।
मेरा नाम प्रज्ञा सिंह चौहान है। मैं पन्ना जिले के एक छोटे से गाँव निवारी से हूँ। मैं मध्य प्रदेश राज्य फेंसिंग अकादमी की खिलाड़ी हूँ। मेरी उम्र 19 साल है। मेरे पिता एक साधारण किसान हैं। जब मैं एट्थ क्लास में थी तो मेरे घर वालों ने मुझे स्पोर्ट्स में डाला। हालाँकि तब मुझे स्पोर्ट्स में इतना इंटरेस्ट नहीं था, लेकिन उनका निर्णय अब सही साबित हुआ है और आज पाँच साल की कड़ी मेहनत के बाद मैंने जूनियर एशियन फेंसिंग चैंपियनशिप में रजत पदक हासिल किया है, जिसका श्रेय मैं खेल राज्य खेल अकादमी और खेल मंत्री माननीय श्री यशोधरा राजे सिंधिया मैम और हमारे कोच भूपेंद्र सिंह चौहान को देना चाहूँगी। और यही उम्मीद करती हूँ कि आप सभी के सहयोग से मैं आगे भी देश के लिए खेलूँ और देश के लिए स्वर्ण पदक लाऊँ।
समाचार दर्शन के लिए पन्ना से मैं दिलीप शर्मा दीपक।
राजगढ़ में मंडी में फसलों की आवक पर हमारे संवाददाता ने जिला कृषि अधिकारी हरीश मालवीय से बात की। आइए सुनते हैं।
राजगढ़ जिला कपास ज्वार एग्रोक्लाइमेटिक जोन में आता है। राजगढ़ ज़िले में खरीफ में मुख्यतः सोयाबीन और मक्का फसल बोई जाती है। रबी में गेहूँ एवं चना, मसूर एवं सरसों फसल ली जाती है। ज़िले में गेहूँ फसल का रकबा दो लाख चवालीस हज़ार हेक्टेयर है। चना पचपन हज़ार एक सौ बयालीस हेक्टेयर में है। मसूर उनचालीस हज़ार नौ सौ दस हेक्टेयर में है और सरसों उनचालीस हज़ार एक सौ बीस हेक्टेयर में है। वर्तमान में क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन के अंतर्गत फ़सलों में परिवर्तन हुआ है कि गत वर्ष जो है सरसों तेरह हज़ार छः सौ सत्तर हेक्टेयर में बोई गई थी, इस बार उनचालीस हज़ार एक सौ बीस हेक्टेयर में बोई गई है। और वर्तमान में सरसों, चना, मसूर फ़सल की कटाई का कार्य प्रगति पर है। कहीं कहीं पर ज़िले में गेहूँ फ़सल की कटाई भी की जा रही है और जो फ़सल की उत्पादकता का अनुमान लगाया जा रहा है, इस बार फ़सल बहुत अच्छी है और अच्छा उत्पादन प्राप्त होने की पूरी संभावना है, कहीं से कोई दिक्कत नहीं है। और ज़िले में जो दो बड़े बड़े मेजर डैम बने हैं, उनसे भी इरिगेशन की सुविधा उपलब्ध हुई है। सुविधा उपलब्ध होने के उपरांत जो बल्लियाँ हैं, जो पहाड़ पठारी पठार हैं, वहाँ पर भी सबसे अधिक मात्रा में गेहूँ फ़सल का पैदावार किसानों के द्वारा लिया जा रहा है। उद्यानिकी फ़सलों का विकास भी अब निरंतर वृद्धि की ओर अग्रसर है।
धन्यवाद।
सीहोर जिले में मध्य प्रदेश राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन के द्वारा किए जा रहे नवाचार से महिलाओं की आर्थिक स्थिति में आमूलचूल परिवर्तन दिखाई देने लगा है। ज्यादा जानकारी दे रहे हैं हमारे सीहोर संवाददाता।
सीहोर जिले में कुल 5,403 महिला स्व सहायता समूह का गठन किया गया है। इनसे जिले के अट्ठावन हजार एक सौ निन्यानवे परिवार जुड़े हुए हैं। इनमें से 29 संकुल स्तरीय संघ हैं, जबकि 248 वृद्धजन समूह का गठन किया गया है। जिले में 23 निष्ठा सखियों का द्वारा ग्राम स्तर पर बिजली बिल का भुगतान, 40 बैंक सखी एवं 19 बीसी सखी कार्यरत है। 10 मैत्री सखियों द्वारा गो सेवक का कार्य किया जा रहा है। 30 सोशल ऑडिट सीआरपी ग्राम पंचायतों में ऑडिट कार्य किया जा रहा है। कृषि के क्षेत्र में गोकाष्ठ का निर्माण किया जा रहा है। नर्सरी एवं गौशाला का संचालन किया जा रहा है। जिले के प्रत्येक विकासखंड में एक एक फार्मर प्रोड्यूसर कंपनी का गठन किया गया है। 10 लाख की लागत से नरसुल्लागंज में फिश कियोस्क की स्थापना की गई है। जिले में उपार्जन केंद्रों के माध्यम से एक लाख उन्नीस हजार क्विंटल गेहूं का उपार्जन किया गया है। विकासखंड छावर के ग्राम बाहूखेड़ी में मनरेगा आजीविका एकीकृत पार्क की स्थापना की गई है। इसके साथ ही लघु सूक्ष्म उद्यमिता के अंतर्गत 25 सिलाई सेंटर, दीदी पेटीकोट, दीदी कैफे, रूरल मार्ट, 29 उचित मूल्य की दुकानों का संचालन किया जा रहा है। विकासखंड आष्टा में लेनो बैग, सैनिटरी नैपकिन निर्माण शुरू किया गया है। ग्राम नापलाखेड़ी में वाश यूनिट की स्थापना की गई है। जिले के रहटी स्थित राष्ट्र प्रसिद्ध सलकनपुर देवी मंदिर में प्रसाद यूनिट की स्थापना की गई है। अभी तक वहां से 17 लाख रुपयों का प्रसादी विक्रय किया गया है। विकासखंड नरसुल्लागंज में आजीविका एक्सप्रेस वाहन भी शुरू किया गया है, जो पिपलानी से लाड़कुई तक संचालित किया जा रहा है। यही नहीं, जिले में रोजगार मेले एवं प्रशिक्षण के माध्यम से लगभग 830 युवक युवतियों का नियोजन भी किया गया है। इस बारे में ज्यादा जानकारी देते हुए मध्य प्रदेश राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन सीहोर के संचालक दिनेश बर्फा ने जानकारी देते हुए बताया।
वर्तमान में आजीविका मिशन के माध्यम से स्व सहायता समूह का गठन किया जा रहा है, जिससे कि वर्तमान में हम लगभग पाँच हजार चार सौ स्व सहायता समूह के गठन के माध्यम से अट्ठावन हजार परिवारों से अधिक को हम जोड़ चुके हैं। और साथ ही साथ कुछ नवाचार की गतिविधियां जिले में हम कर रहे हैं, जिसमें हम लघु उद्यमिता के अंतर्गत पच्चीस सिलाई केंद्रों की स्थापना की गई है, जिसमें शासकीय शालाओं हेतु गणवेश एवं अभी रेडीमेड सिलाई भी कर रहे हैं उसमें। साथ ही दीदी कैफे और रूरल मार्ट की स्थापना की गई है। साथ ही साथ अभी कृषि घटक के अंतर्गत भी बहुत से नवाचार हुए हैं, जिसमें सभी विकास खंडों में फार्मर प्रोड्यूसर कंपनी बनी है, जिसमें लगभग तीन हजार से अधिक उनके शेयर होल्डर्स हो गए हैं। फिशरीज डिपार्टमेंट के सहयोग से फिश कियोस्क, धान का उपार्जन और ऐसे कार्य किए गए हैं। साथ ही साथ एक शासकीय भूमि पर नवाचार करते हुए मनरेगा आजीविका एकीकृत पार्क भावखेड़ी में बनाया गया है, जिसमें विभिन्न प्रकार की गतिविधियों को डेमोन्स्ट्रेट किया गया है, जो कि ग्रामीण विकास से संबंधित है।
Pradeshik समाचार दर्शन के लिए सीहोर से प्रदीप सिंह चौहान।
सतना जिले में अंकुरण अभियान के तहत पौधरोपण काम पर्व की तरह हर्षोल्लास के साथ किया गया, जिसमें जिले के जनप्रतिनिधियों, पत्रकारों, अधिकारियों, कर्मचारियों, समाजसेवियों, किसानों और छात्र छात्राओं ने महत्वपूर्ण सहभागिता निभाई। ज्यादा जानकारी दे रहे हैं हमारे संवाददाता।
जिले के सार्वजनिक स्थानों, पार्कों, धार्मिक स्थलों, सरकारी परिसरों आदि में पौधरोपण कार्य किया गया। वहीं जिले के बड़े बुजुर्ग, युवाओं और बच्चों ने अपने घरों की छतों, गमलों, आंगनों में इस महान कार्य को किया और तरह तरह की मनमोहक पौधरोपण की फोटो वायुदूत पोर्टल पर अपलोड की। जिले में जिस उत्साह से पौधरोपण कार्य किया गया, उससे लोगों में प्रकृति प्रेम का संदेश तो देखने को तत्काल मिला ही, वहीं आने वाले समय में प्राकृतिक संतुलन के साथ साथ प्राकृतिक सौंदर्य भी देखने को मिलेगा और प्रदूषण में भी कमी आएगी। Pradeshik समाचार दर्शन के लिए सतना से मैं लाल बहादुर तिवारी।
रायसेन जिले में वर्ष 2022-23 के लिए गेहूँ खरीदी की तैयारी शुरू होने जा रही है। सरकारी स्तर पर गेहूँ तुलवाने के लिए किसानों का पंजीयन होना जरूरी है। अब तुलाई भी जल्दी शुरू हो जाएगी, वहीं भुगतान भी आसानी से मिलने लगेगा। विस्तार से बता रहे हैं हमारे संवाददाता।
अब बिना पंजीयन के किसान सरकारी केंद्रों पर उपज नहीं तुलवा सकेंगे। इसके लिए रायसेन जिले के छियासी हजार चार सौ छियालीस किसानों ने अपना पंजीयन कराया है, जबकि बीते साल जिले में चौरासी हजार एक सौ सड़सठ किसानों ने गेहूँ के पंजीयन कराया था। इस बार गेहूँ का न्यूनतम समर्थन मूल्य दो हजार पंद्रह रुपये प्रति क्विंटल निर्धारित किया गया है। पिछले साल जिले में गेहूँ की बम्पर खरीदी की गई। तमाम परेशानियों के बाद भी गेहूँ खरीदी की आंकड़ा छः लाख बावन हजार मीट्रिक टन पर पहुँच गया था। रायसेन जिले में अनाज की भंडारण क्षमता में तेजी से बढ़ रही है। इससे फायदा ये होगा कि सरकारी स्तर पर खरीदा गया अनाज परिवहन कर दूसरे जिलों में भंडारण के लिए ले जाया जाता था। इस पर 2600 टन अनाज के परिवहन पर 20 से 22 लाख रुपए की राशि खर्च करना होती थी। अब ये राशि बचेगी। ऐसा इसलिए कि इस बार जिले में अनाज भंडारण के लिए दस लाख अट्ठाईस हजार क्षमता के गोडाउन खाली पड़े हैं। इनमें से चार लाख अठहत्तर हजार टन क्षमता के गोडाउन पुराने और इस साल पाँच लाख पचास हजार टन क्षमता के नए गोडाउन बनकर तैयार हैं। अब जिले का अनाज दूसरे जिलों में भंडारण करने की जरूरत तो पड़ेगी ही नहीं, वहीं दूसरी ओर जरूरत होने पर दूसरे जिले का अनाज भंडारण जिले में कराने के लिए भी गोडाउन उपलब्ध कराए जा सकेंगे। शासन स्तर से आदेश मिलने के बाद ही जिले से बाहर गेहूँ भेजा जाता है। हालाँकि इन्हीं गोडाउनों से ही हर दिन जिले की राशन दुकानों पर पाँच हज़ार पाँच सौ टन गेहूँ उपलब्ध कराया जाता है।
Pradeshik समाचार दर्शन के लिए रायसेन से मैं।
8 मार्च अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के साथ ही रतलाम जिले में लगभग पूरे सप्ताह महिलाओं से संबंधित गतिविधियों का संचालन हुआ। लेकिन आने वाले दिनों में होली के त्योहार पर भी इस साल रतलाम में महिलाओं को बहुत खास और बड़ी सौगात देने की तैयारी की जा रही है। इसी के बारे में बता रही हैं हमारी संवाददाता।
होली के बाद से जिले में पहला हैप्पी वुमेन्स क्लब प्रारंभ होगा। इसकी शुरुआत शहर के महिला थाना परिसर से होगी। प्रबल सामाजिक संस्था के साथ ही रतलाम एसपी अभिषेक तिवारी, डीएसपी महिला सेल शीला सुराना सहित अन्य पुलिस अधिकारी भी इस प्रोजेक्ट में साथ रहेंगे। इस क्लब की संयोजक अदिति दवेसर बताती हैं कि क्लब का उद्देश्य होगा कि महीने में एक बार महिलाओं को अपना समय ऐसी कला या गतिविधि सीखने के लिए मिलेगा जो वे छोड़ चुकी हैं या वे हमेशा से करना चाहती थी। इस प्रशिक्षण में क्लब की सदस्य ही इस प्रशिक्षण को देंगी और सीखेंगी भी क्लब की सदस्य। इसके अलावा विशेष रूप से अपराध, घरेलू समस्या होने पर काउंसलिंग की व्यवस्था भी की जाएगी, जिसमें रतलाम पुलिस का भी पूरा सहयोग रहेगा। समाचार दर्शन के लिए रतलाम से मैं अदिति मिश्रा।
Pradeshik समाचार दर्शन के इस अंक में फिलहाल इतना ही। अगले सप्ताह फिर आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार। आलेख और वाचन स्वर संयुक्ता बनर्जी, प्रस्तुति प्रादेशिक समाचार एकांश भोपाल।